सो, आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि कैसे जब भी हम हमारे स्लैक के अंदर कोई न्यू यूजर ऐड करेंगे तो ऑटोमेटिकली वो यूजर हमारे PipeDrive में एज अ पर्सन क्रिएट हो जाएगा। आपके या मेरे इन्वॉल्वमेंट की जरा भी जरूरत नहीं पड़ेगी, पूरी प्रोसेस ऑटोमेटिकली होगी। कैसे होगी? जब हम इन दोनों एप्लीकेशंस को ऑटोमेट कर देंगे। कैसे ऑटोमेट करेंगे पूरी प्रोसेस अभी बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप अपनी स्क्रीन पर।
ओके, सबसे पहले हम अपने ब्राउज़र में टाइप करेंगे P A double B L Y Pabbly dot com, press enter. सामने आ जाएगी ऑफिशियल वेबसाइट। क्लिक करेंगे साइन अप फ्री पे अपना अकाउंट एकदम फ्री में बनाने के लिए। मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, दैट्स वाई मैं क्लिक करूँगा साइन इन पे। फर्स्ट ऑप्शन आएगा Pabbly Connect का, क्लिक करूँगा एक्सेस नाउ पर। देन ओपन हो जाएगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। डैशबोर्ड ओपन होगा, राइट हैंड साइड में क्रिएट वर्कफ्लो का ऑप्शन आएगा, क्लिक करेंगे और हम अपने वर्कफ्लो को एक नाम दे देंगे। ओके, सो मैं क्रिएट वर्कफ्लो पे क्लिक करता हूँ और नाम दे देता हूँ, है ना, मैं नाम दे देता हूँ स्लैक टू PipeDrive. ओके, मैंने नाम दिया है स्लैक टू PipeDrive. आप चाहें तो कुछ और नाम भी दे सकते हैं। एक बात बता देता हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी मेरा बनाया ये सेम वर्कफ्लो यूज़ कर पाओगे अपने अकाउंट में, वो भी एकदम फ्री में। वर्कफ्लो को नाम दिया, मेरे सामने दो विंडोज़ आ गई, ट्रिगर और एक्शन की। दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं integration में। Trigger means when this happens, जब भी ऐसा हो। एक्शन मीन्स डू दिस, ऐसा कर दो। टॉपिक क्या है हमारा, हम चाहते हैं कि हमारे स्लैक के अंदर जब भी हम कोई न्यू यूज़र ऐड करें तो ऑटोमेटिकली वो यूज़र हमारे PipeDrive में एज अ पर्सन क्रिएट हो जाए, अगर वो पहले से एज अ पर्सन क्रिएटेड नहीं है तो, और पहले से अगर वो हमारे PipeDrive में है तो वो ना हो। ओके, सो ऐसा हम चाहते हैं। ऐसा करने के लिए फर्स्ट एप्लीकेशन में हम सबसे पहले चूज़ करेंगे हमारे स्लैक को। सर्च किया, चूज़ कर लिया स्लैक को। देन ट्रिगर इवेंट में हम चूज़ करेंगे न्यू यूज़र को। देन क्लिक करेंगे कनेक्ट पे, उसके बाद ऐड न्यू कनेक्शन पे, देन कनेक्ट विद स्लैक पे। देन यहाँ पे लिख देंगे यूज़र। ओके, देन क्लिक कर देंगे सेव पे। देन ये हमसे मांगेगा एक्सेस, तो नीचे स्क्रॉल करके अलाउ पे क्लिक कर देंगे और एक्सेस दे देंगे। Don't worry, Pabbly Connect is hundred percent safe. जैसा कि आप देख रहे हैं कनेक्शन हो गया सक्सेसफुली हमारे स्लैक का Pabbly Connect से कनेक्टेड है। ओके, सो अब जब भी हम कोई न्यू यूज़र हमारे स्लैक के अंदर ऐड करेंगे तो ऑटोमेटिकली Pabbly Connect उसकी डिटेल्स यहाँ पे कैप्चर कर लेगा जब हम सेवन सेंड पे क्लिक करेंगे तो। ओके, तो चलिए चलता हूँ मैं एक न्यू यूज़र ऐड कर देता हूँ सबसे पहले, है ना, Pabbly के अंदर। ओके, सो यहाँ पे मैं नीचे स्क्रॉल करूँगा तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ऐड टीममेट्स का ऑप्शन है। क्लिक करूँगा ऐड टीममेट्स पे और यहाँ पे मैं एक जो है यूज़र ऐड कर दूंगा, है ना, जिसका ईमेल एड्रेस मैं यहाँ पे ऐड करूँगा, है ना। ये जो ईमेल एड्रेस मैं डाल रहा हूँ ये एक टेस्ट ईमेल एड्रेस है ना, dummy at the rate Pabbly.
tuts dot com, sorry ये ईमेल एड्रेस है। सिंपल। देन मैं क्या क्या करूँगा, सेंड पे क्लिक करूँगा, जिससे कि क्या होगा, एक इनविटेशन सेंड हो जाएगा डमी को उनके जो है जीमेल अकाउंट पे। तो सेंड पे क्लिक किया मैंने, है ना, अब डन पे क्लिक कर दूंगा। ओके, सो डन पे क्लिक कर दिया मैंने, ईमेल सेंड हो गया है ना डमी को, और एज अ टीममेट वो ऐड हो गए हैं। चल के चेक करता हूँ Pabbly Connect के पास, और यहाँ पे क्लिक करता हूँ save and send test request पे। तो जैसे ही मैं सेव एंड सेंड पे क्लिक करूँगा तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं मुझे नेम जो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे नेम मिल गया है, जिनको मैंने एज अ टीममेट ऐड किया उनका डमी नाम है। और नीचे आ जाऊंगा तो मुझे ईमेल एड्रेस जैसा कि मैंने ऐड किया था ईमेल एड्रेस है और उनकी बाकी की जो है डिटेल्स हैं, है ना। लेकिन यहाँ पे जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे लिखा है इज़ ईमेल कंफर्म, तो अभी तक जो डमी है उन्होंने जो हमारा इनविटेशन है वो एक्सेप्ट नहीं किया है ना। जब वो एक्सेप्ट करेंगे तो यहाँ पे जो ईमेल है वो कंफर्मेशन के सामने यहाँ पे वन जो है लिखा आ जाएगा जब हम दोबारा सेवन सेंड पे क्लिक करेंगे। तो चलिए हम चल के चेक करते हैं डमी के जीमेल अकाउंट पे कि उनको एक मेल गया होगा, एक इनविटेशन होगा जिसके अंदर, है ना, वहाँ पे जाके वो इनविटेशन हम जो है एक्सेप्ट करेंगे, है ना, एज अ डमी बन के, और यहाँ पे आके फिर हम चेक करेंगे कि डिटेल्स आती हैं कि नहीं। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं मैंने जो है डमी का जीमेल अकाउंट ओपन कर लिया और यहाँ पे जो मेल जो सेंड आया था हमारे पास एज अ इनविटेशन वो भी मैंने ओपन कर लिया स्लैक की तरफ से, है ना। Join your team on Slack, okay. So यहाँ पे मैं आके नीचे क्लिक करूँगा ज्वाइन नाउ के ऊपर, ओके, है ना। सो ज्वाइन नाउ पे मैं क्लिक करूँगा, ओके। सो सक्सेसफुली मैंने क्लिक कर दिया है ज्वाइन नाउ पे। देन कंटिन्यू विद गूगल पे क्लिक करके अपना जो है जीमेल अकाउंट चूज़ कर लूँगा, है ना, ओके। तो आप लोगों ने देख लिया होगा मैंने प्रोसेस कर दी थी, वहाँ पे जाके एक्सेप्ट कर लिया था इनविटेशन और पूरा जो कंफर्मेशन है वो दे दिया था, ठीक है, है ना, डमी बन के। तो अब मैं यहाँ पे आ जाता हूँ वापस से और क्लिक करता हूँ save and send test request पर, और हम नीचे चल के फिर उसके बाद चेक करेंगे कि वहाँ पे जो है ईमेल कंफर्म वाला जो हमारा लेबल था उसके सामने जो है जैसे कि आप देख रहे हैं वन लिखा हुआ आ रहा है, इस ईमेल कंफर्म मींस जो जिनको हमने एज अ टीममेट ऐड किया था हमारे स्लैक में, उन्होंने अपने जीमेल अकाउंट पे जाके जो है इनविटेशन एक्सेप्ट कर लिया है और कंफर्म कर दिया है अपना ईमेल। ओके, सो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे वन आ गया है, ठीक है। तो अब मैं जो ये automation सेट कर रहा हूँ वो सिर्फ उन लोगों के लिए सेट कर रहा हूँ जो इन्विटेशन एक्सेप्ट करेंगे, जो अपना ईमेल वेरीफाई करेंगे जाके अपने जीमेल अकाउंट पे, ठीक है। मेरा काम है यहाँ से अपने स्लैक पे जाके टीममेट को ऐड करना, है ना। देन जिनको भी मैं ऐड करूँगा उनके जीमेल अकाउंट पे एक मेल जाएगा, जैसे कि मैंने आपको दिखाया था डमी नेम को उनके जीमेल अकाउंट पे गया था। देन वो प्रोसेस करनी पड़ेगी, है ना, एक्सेप्ट करना पड़ेगा, उसके बाद यहाँ पे वन आ जाएगा। तो मैं सिर्फ उन्हीं लोगों को चाहता हूँ, वो लोग ही मेरे PipeDrive में ऐड हों जो लोग ईमेल अपना वेरीफाई करें। ओके, सो ऐसा करवाने के लिए मुझे प्लस बटन पे क्लिक करके एक्शन स्टेप ऐड करनी होगी और यहाँ पे चूज़ करना होगा फिल्टर को। ओके, सर्च किया, चूज़ कर लिया फिल्टर को।
देन यहाँ पे सिलेक्ट लेबल के अंदर जाके मुझे सिलेक्ट यूज़र पे क्लिक करना होगा और नीचे आके लेबल के अंदर मुझे चूज़ कर लेना होगा is email confirmed. Then filter type मुझे इक्वल्स टू रखना होगा और वैल्यू के अंदर आके लिख देना होगा वन और क्लिक करना होगा save and send test request पे। तो आप देख पाएंगे कि यहाँ पे कंडीशन ट्रू है और स्टेटस सक्सेस है क्योंकि ईमेल कंफर्म किया है जिन्होंने हमको जिन जिनको हमने मेल भेजा था उन्होंने। ओके, सो यहाँ पे अब ये automation इसके बाद तभी रन करेगा जब जो पर्सन है जिनको हमने एज अ टीममेट ऐड किया है वो अपना ईमेल कंफर्म करेंगे। ओके, उसके बाद ये automation आगे रन करेगा, है ना। चलिए अब नीचे आ जाता हूँ। अब मैं चाहता हूँ कि सिर्फ वही लोग मेरे PipeDrive में एज अ पर्सन क्रिएट हो जो पहले से एज अ पर्सन नहीं है। ओके, जो पहले से एज अ पर्सन क्रिएटेड है तो उनको दोबारा से ऐड करने का तो कोई मतलब है नहीं। ओके, सो कई लोग ऐसे भी होते हैं जिन जो पहले से हमारे PipeDrive में है और उनको हम दोबारा से ऐड कर देते हैं, है ना। तो ऐसा ना हो इसलिए मुझे क्या करना होगा, मुझे प्लस बटन पे क्लिक करके एक एक्शन स्टेप और ऐड करनी होगी। और यहाँ पे सबसे पहले तो मुझे अपने PipeDrive में जाके फाइंड करना होगा कि जिसको मैंने एज अ टीममेट ऐड किया अपने स्लैक में वो मेरे PipeDrive में पहले से एज अ पर्सन है या नहीं। ओके, सो ऐसा करने के लिए मैं अपनी थर्ड एप्लीकेशन में चूज़ करूंगा PipeDrive को, ठीक है। देन एक्शन इवेंट में मैं आऊँगा और चूज़ कर लूँगा फाइंड पर्सन को। Okay, sorry find person. Okay, so ये रहा फाइंड पर्सन का ऑप्शन। देन क्लिक करूँगा कनेक्ट पे, उसके बाद ऐड न्यू कनेक्शन पे। एक न्यू कनेक्शन के लिए मुझे चाहिए एपीआई टोकन। एपीआई टोकन के लिए मैं जस्ट ये जो अकाउंट है इस पर क्लिक कर दूंगा तो मेरा PipeDrive का अकाउंट ओपन हो जाएगा, है ना। लॉगिन करना होगा आपको, लॉगिन करके रखा है मैंने पहले से। देन प्रोफाइल आइकन पे आपको क्लिक करना है और जाना है पर्सनल प्रेफरेंसेस पे। देन क्लिक करना है एपीआई पे और जो एपीआई की है इसको यहाँ पे क्लिक करके कॉपी कर लेना है। देन Pabbly Connect पे आके आपको यहाँ एपीआई टोकन वाली फील्ड में इसको पेस्ट कर देना है। देन क्लिक करना है सेव पे, तो आपका जो कनेक्शन है वो सक्सेसफुली हो जाएगा। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं मेरा PipeDrive अभी कनेक्ट हो गया है सक्सेसफुली, किससे, मेरे Pabbly Connect से। ओके, सो यहाँ पे फील्ड टू सर्च बाय आपको जो है चूज करना है ईमेल। ओके, सो ईमेल से मैं सर्च करना चाहता हूँ, है ना, पर्सन को PipeDrive के अंदर, ठीक है। टर्म यहाँ पे मुझे ऐड कर देना है जो ईमेल मुझे मिला है किससे, Pabbly Connect से। ओके, सो ये रहा ईमेल। ओके, है ना, जैसे कि आप लोग देख रहे हैं ये रहा ईमेल, है ना, dummy at the rate Pabbly tuts dot com. Okay, so ये ईमेल मुझे यहाँ पे ऐड करना होगा। ऐड करने के लिए मुझे एक टेक्निक का यूज़ करना होगा जिसको हम कहते हैं मैपिंग। मैपिंग में हम हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन का डेटा एक्शन एप्लीकेशन में ऐड कर सकते हैं, वो भी बहुत ही ईजीली। कैसे कर सकते हैं, जस्ट आपको ब्लैंक फील्ड पे क्लिक करना है और नीचे ऑप्शन आएगा आपकी दोनों प्रीवियस स्टेप्स का जो भी आपने ऊपर किए हैं। ओके, देन आपको पता है आपकी ट्रिगर एप्लीकेशन है स्लैक, स्लैक से आपको ईमेल मिलेगा तो आपको क्लिक करना है स्लैक पे और जो ईमेल एड्रेस है वो फाइंड करना है। ये रहा ईमेल, क्लिक करके इसको यहाँ पे ऐड कर देना है। ये जो प्रोसेस मैंने अभी करी इसी को मैपिंग कहते हैं। जितनी इजी सिंपल है उतनी ही इंपॉर्टेंट भी है, क्योंकि अगली बार जब आप किसी दूसरे पर्सन को अपने स्लैक के अंदर एज अ यूज़र ऐड करोगे तो उसका कोई अलग ईमेल एड्रेस होगा, ऑब्वियस सी बात है। तो जो भी वो ईमेल एड्रेस होगा ऑटोमेटिकली वो ईमेल एड्रेस इस टर्म वाली फील्ड में आके ऐड हो जाएगा, क्योंकि आपने अभी ये वाला ईमेल एड्रेस मैप किया है। तो मैप करने से ये फ़ायदा होगा। That's why mapping is important. Okay, so search for an exact match, yes, और क्लिक करूंगा मैं नीचे आके save and send test request पे। सेव एंड सेंड पे क्लिक करने से पहले मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ अपनी कॉन्टैक्ट लिस्ट, अपनी पर्सन्स की लिस्ट। ओके, हमारे किसके अंदर, PipeDrive के अंदर चल के। तो ये मेरा PipeDrive का अकाउंट है, है ना। यहाँ पे कॉन्टैक्ट्स की लिस्ट में ओपन कर लूँगा। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे दो ही कॉन्टैक्ट्स मौजूद हैं, एक राज मल्होत्रा और एक हैदर खान। ओके, है ना, दोनों ही टेस्ट जो है नेम्स हैं और दोनों ही टेस्ट ईमेल्स हैं। ओके, ये किसी पर्सन का ईमेल एड्रेस नहीं है, ठीक है, है ना। तो ये टेस्ट ईमेल और टेस्ट मैंने यहाँ पे पर्सनस क्रिएट करके रखे, ठीक है। यहाँ पे अभी कोई भी डेमो नाम का, डेमो नेम नाम का इंसान नहीं है, ठीक है। तो आऊँगा Pabbly Connect पे और यहाँ पे मैं सेवन सेंड पे क्लिक करूँगा तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे डमी नेम नाम का कोई पर्सन नहीं है, तो वो यहाँ पे हमको नहीं मिलेगा, ठीक है। तो सेवन सेंड पे क्लिक किया मैंने, है ना। सेवन सेंड पे क्लिक करने के बाद जैसे कि आप लोग देख रहे हैं डिटेल्स के अंदर वन ज़ीरो हंड्रेड ऐसा कुछ आ रहा है। मीन्स यहाँ पे पर्सन जो है वो आ, पहले से आ, हमारे उसके अंदर PipeDrive के अंदर नहीं है। लेकिन आपको एक प्रोसेस करनी होगी। क्या करना होगा आपको मैं बता देता हूँ, सिंपल समझ लीजिए। PipeDrive पे आना है और जो भी पर्सन आपके आप, आपके PipeDrive में एज अ पर्सन क्रिएटेड है उसका ईमेल एड्रेस आपको जो है कॉपी कर लेना है। जैसे कि मैं कर लेता हूँ Raj at the rate dot com. Okay, ये वाला ईमेल एड्रेस मैंने कॉपी कर लिया। आता हूँ Pabbly Connect पे और ये टर्म वाली फील्ड में इसको यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, है ना। सिंपल, देन क्लिक करूंगा सेवन सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट पे तो मुझे सारी डिटेल्स मिल जाएंगी। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं मुझे राज मल्होत्रा की सारी डिटेल्स मिल गई हैं, क्योंकि ये पहले से एज अ कॉन्टैक्ट क्रिएटेड है मेरे किसके अंदर, PipeDrive के अंदर। ओके, है ना। सो यहाँ पे जो आप देख पा रहे हैं डिटेल्स मेरे सामने आ गई हैं। अब मुझे क्या करना है, यहाँ पे मुझे एक डिटेल आई है data items ID. Okay, data items zero item ID. Okay, so ये फोर मिली है, तो मुझे एक फिल्टर जो है ऐसा लगाना होगा, है ना, जिसको जिसके अंदर मुझे एक ऐसी कंडीशन फिट करनी होगी कि जब ये आईडी मिले तो आपको, और जब ये आईडी ना मिले तो आपको ये वर्कफ्लो आगे बढ़ाना है। ओके, है ना, Pabbly Connect को ऐसा बोलना होगा, ठीक है। तो ऐसा करने के लिए प्लस बटन पे क्लिक करके मुझे एक्शन स्टेप ऐड करनी होगी और यहाँ पे दोबारा से चूज करना होगा फिल्टर को। सर्च किया, चूज कर लिया मैंने फिल्टर को, देन सेलेक्ट लेबल के अंदर आना होगा और थर्ड वाला जो PipeDrive है हमारा, है ना, फाइंड पर्सन वाला, उस पर क्लिक करके data item zero item ID को चूज कर लेना होगा और यहाँ पे फिल्टर टाइप जो है मुझे चूज करना होगा डज नॉट एग्जिस्ट। ओके, तो ये जो आईडी है ये तभी एग्जिस्ट करेगी जब कस्टमर जो हमारा पर्सन है जिसको हमने एज अ यूजर ऐड किया हमारे स्लैक में, वो पहले से एज अ पर्सन ऐड होगा हमारे किसके अंदर, PipeDrive के अंदर, है ना, तो ही ये आईडी हमें यहाँ पे शो करेगी। तो हम क्या फिल्टर लगा रहे हैं कि ये आईडी नहीं होना चाहिए, तब आपको आगे की प्रोसेस करनी है, है ना। सिंपल क्लिक किया save and send test request पे, तो यहाँ पे कंडीशन फॉल्स आ रही है क्योंकि ये जो है ये पहले से आ, ये आईडी मौजूद है अभी, है ना, ये आईडी मौजूद नहीं होगी तब ये automation आगे बढ़े। तो ये मैंने एक अगली बार जब ये प्रोसेस ऑटोमेटिकली वर्क करे उसके लिए इसको सेट किया है, है ना, ताकि कोई ऐसा पर्सन ऐड ना हो हमारे PipeDrive के अंदर जो पहले से ही ऐड है, जैसे कि हैदर खान पहले से ही ऐड है तो ये दोबारा से ऐड ना हो जाए, इसलिए मैंने ये वाला फिल्टर जो है लगाया है, ठीक है। अब नीचे आऊँगा और यहाँ पे अपनी लास्ट एप्लीकेशन में चूज़ कर लूँगा PipeDrive को। ओके, सर्च किया, चूज़ कर लिया PipeDrive को, है ना। देन एक्शन इवेंट में मैं चूज़ करूँगा क्रिएट पर्सन को, है ना, क्रिएट पर्सन को चूज़ करूंगा, है ना। जब ये कॉन्टैक्ट आईडी जो है, जो डेटा आईडी है ये नहीं होगी, मतलब जो पर्सन है वो हमारे PipeDrive में एज अ कॉन्टैक्ट नहीं होगा, तो अब हम क्या करेंगे, वो पर्सन नहीं है एज अ कॉन्टैक्ट, तो अब हम उसे एज अ पर्सन क्रिएट करेंगे, ठीक है। क्लिक किया कनेक्ट पे, देन ऐड न्यू कनेक्शन पे नहीं करना, एक बार कनेक्शन कर चुके हैं, दैट्स वाई पुराने कनेक्शन का ही यूज़ करेंगे, सेलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन पे क्लिक करके, है ना। देन यहाँ पे हमसे बोल रहा है कि जिसको भी आप एज अ पर्सन क्रिएट करने वाले हैं उसका नाम वगैरह वगैरह ऐड कीजिए, तो मैप कर देंगे यहाँ पे डेटा। नाम कहाँ से मिल जाएगा हमें, नाम मिल जाएगा स्लैक से। स्लैक पे आना है और जो फुल नेम है, रियल नेम, क्लिक करके उसको मैप कर देना है। मैप कर दिया, ठीक है, है ना। ओनर अश्मी जो है बाय डिफ़ॉल्ट सेलेक्टेड है। ऑर्गेनाइजेशन आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं जो भी करना चाहते हैं, आपकी जितनी भी ऑर्गेनाइजेशंस हो। ईमेल एड्रेस मैप कर देना है, सर्च करना है ईमेल। ओके, सो ये मिल गया प्रोफाइल ईमेल, क्लिक करके मैप कर दिया स्लैक के अंदर से। फ़ोन नंबर अगर है तो यहाँ पे सर्च कीजिए, फ़ोन नंबर भी मिल जाएगा, ये रहा, है ना। फ़ोन नंबर नहीं है प्रोफाइल फ़ोन, तो इसको हम ब्लैंक छोड़ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, है ना। लेबल ऑप्शन आईडी आप ऐड करना चाहे तो कर सकते हैं, मैं स्किप कर रहा हूँ। और विजिबिलिटी अपने अकॉर्डिंग आप चूज़ कर सकते हैं, मैं इंटायर कंपनी चूज़ कर रहा हूँ, आप जो ऑप्शन चूज़ करना चाहें वो कर सकते हैं। क्लिक करूंगा save and send test request पे, तो जैसे ही सेव एंड सेंड पे क्लिक करूंगा एक पर्सन जो है सक्सेसफुली क्रिएट हो जाएगा मेरे PipeDrive के अंदर, ओके, है ना, डमी नेम के नाम से। क्लिक किया मैंने save and send test request पे, सक्सेसफुली रिस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया और सारी डिटेल्स कैप्चर कर ली है Pabbly Connect ने। चल के चेक करते हैं, एकदम आपके सामने डमी नेम के नाम से एक न्यू पर्सन जो है क्रिएट हो गया है ऑर्गेनाइजेशन डिमूर्गा में, जिसका ईमेल एड्रेस है dummy at the rate pabblytuts dot com. एकदम परफेक्टली ऐड हुआ है और इसकी प्रेजेंस बता रही है कि हमारा automation जो है वो हमने सक्सेसफुली सेट कर दिया है। अब जस्ट हमें क्लिक करना है सेव पे और अब हमें कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। अब ये पूरी प्रोसेस ऑटोमेटिकली होगी। क्या ऑटोमेटिकली होगा अभी मैं आपको बता देता हूँ ऊपर से एक बार फिर से स्टार्टिंग से। अब जब भी आप अपने स्लैक के अंदर जाके किसी न्यू यूजर को ऐड करोगे तो Pabbly Connect का automation रन करेगा, है ना। देन Pabbly Connect जाएगा और सबसे पहले चेक करेगा कि जिस यूजर को आपने ऐड किया है अपने स्लैक के अंदर उसने ईमेल वेरीफाई किया है कि नहीं, और अगर उसने ईमेल वेरीफाई किया होगा तो आगे की प्रोसेस होगी। देन Pabbly Connect क्या करेगा, उस पर जिसने ईमेल वेरीफाई किया है उसको उसके ईमेल एड्रेस के थ्रू PipeDrive के अंदर जाके फाइंड करेगा कि वो पहले से PipeDrive में ऐड है या नहीं, और अगर वो पहले PipeDrive में ऐड होगा तो वो यहीं पे हमारा वर्कफ्लो जो है automation जो है रुक जाएगा, और अगर वो पहले से हमारे PipeDrive में एज अ पर्सन नहीं होगा तो ऑटोमेटिकली क्या होगा, Pabbly Connect जाएगा PipeDrive में और उसको एज अ पर्सन क्रिएट कर देगा, जैसे कि डेमो डमी नेम को किया है, है ना। और ये पूरी प्रोसेस ऑटोमेटिकली होगी। अब आपके या मेरे इन्वॉल्वमेंट की इस प्रोसेस में एक परसेंट भी ज़रूरत नहीं है, है ना। हमारा काम सिर्फ कितना है, हमें हमारे स्लैक के अंदर जाना है और किसी भी यूज़र को ऐड करना है, देन पूरा automation खुद वर्क करेगा। <clears throat> ठीक है, तो ना सिर्फ इन एप्लीकेशंस को Pabbly Connect की हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को इंटीग्रेट कर सकते हो, ऑटोमेट कर सकते हो बिना किसी परेशानी के। जाते जाते एक बात फिर से बता देता हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी मेरा बनाया ये सेम वर्कफ्लो यूज़ कर पाओगे अपने अकाउंट में, वो भी एकदम फ्री में।
इस automation में अगर आपको कोई दिक्कत आती है, इस वीडियो से रिलेटेड आपके कुछ क्वेश्चंस होते हैं या आप हमारी टीम से या मुझसे बात करना चाहते हैं तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं admin at the rate Pabbly dot com पर। और अगर आपके कुछ क्वेश्चंस हैं, क्वेरीज हैं तो आप हमसे पूछ सकते हैं यहाँ दी गई हुई लिंक पर। और ये वीडियो अगर आपके लिए हेल्पफुल रहा और ये वीडियो आपने पसंद किया है तो आप इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.